बताओ, तैयार हो? यकीन दिलाते हो इंशाअल्लाह।
26/11 मुंबई हमलों को याद कर हम आज भी सहम जाते हैं। आतंकियों के इस कायराना करतूत में 18 सुरक्षा कर्मियों समेत 166 लोग मारे गए थे, जिनमें 6 अमेरिकी नागरिक भी शामिल थे। मुंबई के Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal, Oberoi Trident, Hotel Taj Palace, Leopold Cafe, Cama hospital, Nariman community centre जैसे भीड़भाड़ वाले इलाकों को आतंकियों ने निशाना बनाया था। 60 घंटे तक चले ऑपरेशन में 9 आतंकी ढेर कर दिए गए थे, जबकि अजमल कसाब नाम का एकमात्र आतंकी जिंदा पकड़ा गया था। कसाब को भी 4 साल बाद मुंबई के यरवड़ा जेल में फांसी दे दी गई थी। मुंबई हमले को पाकिस्तानी आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा ने अंजाम दिया था। हाफिज सईद, डेविड हेडली, साजिद मीर, ज़कीउर रहमान लखवी हमले के मास्टरमाइंड थे। लेकिन एक और चेहरा था जो जांच एजेंसियों की नजर में कुछ साल बाद आया। डेविड हेडली से पूछताछ के दौरान पाकिस्तानी मूल के कनाडाई बिजनेसमैन तहव्वुर हुसैन राणा का नाम सामने आया था। भारत सरकार के कहने पर अमेरिका ने राणा की गिरफ्तारी की और अब तक उसके भारत प्रत्यार्पण की बात चल रही है। बता दें कि 62 साल का तहव्वुर हुसैन राणा अमेरिकी जेल में बंद है। लॉस एंजलिस कोर्ट में उसके प्रत्यर्पण को लेकर सुनवाई चल रही है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने 16 मई के अपने आदेश में कहा है कि जिन आरोपों को आधार बनाकर तहव्वुर के प्रत्यर्पण की मांग की गई, उन्हें देखते हुए उसके प्रत्यर्पण की इजाजत दी जा सकती है। ये भारत के लिए बड़ी खबर है और रणनीतिक जीत भी, क्योंकि तहव्वुर राणा भारत के शिकंजे में होगा तो उसके खिलाफ यहां की अदालत में 166 लोगों की हत्या का मुकदमा चलाया जाएगा। बता दें कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी एनआईए मुंबई हमलों में तहव्वुर की भूमिका की पड़ताल कर रही थी। जांच एजेंसी को मालूम चला कि तहव्वुर ने ही आतंकियों को मदद पहुंचाई थी। इसी आधार पर भारत ने अमेरिका से उसके प्रत्यर्पण की मांग की थी। कोर्ट में सुनवाई के दौरान सरकारी वकीलों ने तर्क दिया कि तहव्वुर इस हमले के मास्टरमाइंड डेविड हेडली के बचपन का फ्रेंड है और उसे पता था कि हेडली लश्कर ए तैयबा के साथ मिलकर काम कर रहा है। हेडली की मदद करके तहव्वुर राणा एक तरह से लश्कर के आतंकियों की मदद कर रहा था। इस पर कोर्ट का कहना है कि राणा इस पूरी साजिश का हिस्सा था और इस बात की पूरी आशंका है कि उसने आतंकी हमले को फंडिंग देने का अपराध किया है। भारत और अमेरिका के बीच एक्सट्रैक्शन यानी प्रत्यर्पण की संधि है, लिहाजा राणा का प्रत्यर्पण इसी संधि के तहत किया जाएगा। बात करें मुंबई हमलों के दूसरे गुनहगारों की तो हाफिज सईद को अप्रैल 2022 में पाकिस्तान की आतंक रोधी अदालत ने 31 साल की सजा सुनाई थी। साजिद मीर को भी जून 2022 में पाकिस्तानी अदालत ने टेरर फाइनेंसिंग मामले में 15 साल जेल की सजा सुनाई। इन दिनों वो पाकिस्तानी जेल में हवा खा रहा है। डेविड कोलमैन हेडली अक्टूबर 2009 में अमेरिका में अरेस्ट किया गया। अमेरिकी अदालत ने उसे 35 साल की सजा सुनाई। फिलहाल वो जेल में बंद है। ज़कीउर रहमान लखवी 2021 से पाकिस्तान की जेल में बंद है। उसे टेरर फंडिंग के जुर्म में 15 साल की सजा सुनाई गई थी।